फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल AJ tech में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं पोर्टेबल हैंडी washing machine की। पोर्टेबल हैंडी washing machine जो कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाई थी, अनबॉक्सिंग की थी, उसमें क्या क्या मैकेनिज्म यूज़ की गई और क्या क्या है वो मैंने बताया था। आज मैं इस वीडियो में आपको ओपन करके machine को दिखाऊंगा, इसमें क्या क्या मैकेनिज्म यूज़ की गई है, कौन कौन से पार्ट्स यूज़ किए गए हैं और क्या क्या है। सबसे पहले तो हम इस machine को, इसका जो हैंडल है, जो bucket holder, handle bucket holder को हम नीचे डाउन की तरफ पुश करके इसको बाहर निकाल देंगे। फिर हम इसके जो इतने सारे स्क्रूज़ दिख रहे हैं किनारे किनारे पर, इन सारे स्क्रूज़ को खोलेंगे। इनको खोलने के बाद, हालांकि इसको हम, मैंने इस वीडियो में पहले इसको जो स्क्रूज़ हैं वो पहले ओपन कर लिए हैं। आप जो है सबसे पहले फ़ैन का स्क्रू ओपन करेंगे और फ़ैन को ओपन करेंगे। उसके बाद ये पीछे के जितने भी स्क्रूज़ बहुत सारे हैं इसमें दिख रहे होंगे, पंद्रह से बीस स्क्रू लगे हुए हैं, ये सारे ओपन करेंगे। चलिए तो मैं इनको जल्दी से ओपन कर लेता हूँ वीडियो में, फिर आगे के वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। पीछे के सारे स्क्रूज ओपन करने के बाद हमने जो है फ़ैन का भी स्क्रू ओपन कर लिया, आपने देख लिया होगा। अब हम इसका फ़ैन जो है दूसरे स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से फ़ैन को बाहर निकालेंगे। ठीक है, देखिए कुछ इस तरीके से हमने इसका फ़ैन भी बाहर निकाल लिया है। जैसे ही फ़ैन बाहर निकालेंगे हम हम फिर इसको पीछे की तरफ इन दोनों पैनल को, जो बॉडी के पैनल हैं येलो और ग्रीन कलर के, इन दोनों को अलग करेंगे। अलग-अलग इन फैंस को दूर करेंगे। फैंस को दूर करेंगे तो हम अब इसके अंदर देखेंगे क्या-क्या निकलता है। चलिए तो हम इसके पैनल्स को बाहर कर लेते हैं। बाहर करने के बाद हमें इसको ओपन करने का एक ही मतलब रहता है कि machine में कुछ कमी है तो हम इसे ओपन करें। अगर ओपन करते हैं तो हमें, हमारे पास सिलिकॉन होना बहुत ज़रूरी है। अगर सिलिकॉन नहीं है तो ओपन ना करें। हालांकि मैं इसमें आज सिलिकॉन कैसे लगाते हैं वो इस वीडियो में नहीं दिखाने वाला हूँ, because इसकी बॉडी टूटी हुई है, हमें इस, मैं इस machine की बॉडी पूरी चेंज करनी पड़ेगी। इस वजह से हम आज इस machine में सिलिकॉन कैसे यूज करते हैं वो नहीं बताएंगे। चलिए तो machine को ओपन करते हैं इसका स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से। machine को ओपन करने के बाद हमने देखा कि इसमें ये एक पुली है जो कि राउंड्स जो हमारे जो बाहर का फ़ैन को घुमाती है उसके लिए।
और इसमें दो वेयरिंग भी दिख, एक वेयरिंग दिख रही है, एक अंदर हालाँकि लगी हुई है। और हमें यहाँ पर एक बेल्ट दिख रही है और यहाँ पर भी एक पुली है, जो टॉप पर जो आपको दिख रहा है वो वहाँ पर मोटर है। मोटर जो है, मोटर से जो बेल्ट चढ़ी हुई है वो एक बड़ी पुली पर है। वहीं इसके नीचे एक और इसके साथ ही अटैच्ड एक छोटी पुली भी है। छोटी पुली से अब इस पर जो है बड़ी पुली पर चढ़ती है राउंड्स को कम करने के लिए। मोटर्स के आप राउंड तो जानते हैं बहुत तेज़ ज़्यादा ही होते हैं, उनको राउंड को कम करने के लिए जो कि ये फ़ैन जो आगे लगा होता है पानी को घुमाने के लिए या कपड़ों को घुमाने के लिए कह सकते हैं, उसके राउंड्स थोड़े कम करने के लिए ताकि मोटर पे लोड ज़्यादा ना पड़े। ठीक है, तो आपने देखा machine कुछ इस तरीके से में फुली पुली जो है फिट हो रखी होगी, होती है। देखिए अब यहाँ पर हमें तीन दो पुली मिल जाती हैं और एक छोटी पुली जो मोटर्स के साथ अटैच्ड है। चलिए तो हम इसको आगे इसको चलाकर देखेंगे machine को। इसको फिट करने के बाद अभी ये फिट करने में थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। इसका जो पैनल पीछे वाला है वो टूटा हुआ है सिर्फ इस वजह से। चलिए तो हमने अभी यहाँ पर पुली को फिट कर लिया है और अब हम इसको सॉकेट में लगाएंगे। सॉकेट में लगाने के बाद हम इसको चलाकर आपको दिखाएंगे कैसे ये machine चलती है। देखिए कुछ इस तरीके से machine चलती है। अभी स्विच को ऑफ़ किया है, प्लग इन कर दिया। अब जो है इसको ओपन करेंगे, मतलब ओपन नहीं, machine को ऑन करेंगे। देखिए machine को ऑन करेंगे तो कुछ, कुछ इस तरीके से machine चलेगी। देखिए कुछ बड़ी मोटर से जो है बड़ी पुली पर चढ़ी हुई है बेल्ट, फिर उसके बाद नीचे जो एक और छोटी बेल्ट है वहाँ से जो है बड़ी पुली पर चढ़ी हुई है। मैंने आपको इस machine के अंदर क्या-क्या मैकेनिज्म यूज की गई है वो मैंने आपको दिखा दिया है। अ, अभी इसके साथ में हमने, हाँ मैंने अभी आपको इसकी मोटर नहीं दिखाई है तो मोटर भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये जो अभी मैंने हाथ में आप, आपने देखा ये है सिलिकॉन, यही जो है प्रोटेक्ट करता है machine के अंदर पानी जाने से रोकता है। ये सील कर देता है बिल्कुल ही किनारों को, जो machine के किनारे किनारे हैं उनको सील कर देता है जाकि अंदर पानी ना जाए। अगर पानी जाएगा तो मोटर ख़राब हो सकती है। आ, हल्का सा भी पानी गया तो पट्टी की सहायता से वो मोटर तक पहुंच जा, पहुंच ही जाता है। करंट आने की संभावना बढ़ जाती है और जो है मोटर ख़राब होने के चांसेस 95% हो जाते हैं। अभी जो आप देख रहे हैं ये है machine की जो है मोटर, जो कि साढ़े तीन सौ वाट की होती है। स्विच का मैंने सॉकेट जो है ऑफ, मतलब प्लग स्विच जो है ऑफ नहीं किया था, उससे पहले ही हाथ में ले ली थी machine को। अभी मैंने प्लग आउट कर दिया, उसके बाद मैं आपको machine दिखा रहा हूँ। ये जो है आपके मेरे हाथ में है ये है मोटर, ये साढ़े तीन सौ वाट की है। इसमें जो वाइट कलर का जो दिख रहा है वो है फ़ैन, मोटर को कूल करने के लिए। चलिए तो अब हम इस machine को जल्दी से फिट कर देते हैं और फिर फिट करने के बाद आपको machine को दिखाते हैं। I hope मैंने इस machine का पूरा रिव्यू तो आपको दे ही दिया होगा। I think आपको समझ में भी आ गया होगा कैसी क्या machine है और कैसे काम करती है। चलिए तो हम इसको आगे जल्दी से फिट कर देते हैं।
आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए टिल then take care. जय हिंद, जय भारत।